उत्तर प्रदेश को सुधारने के लिए योगी आदित्यनाथ पूरी तरह प्रयासरत हैं और मजनूत अथा छेरचार की घटनाओं से निबटने के लिए उन्होंने एंटी रोमियो दस्ते का गठन भी किया है लेकिन बावजूद इसके कही न कहीं ऐसी कोई घटना हो ही जाती है जो कुछ न कुछ सवाल खड़े कर ही देती है उत्तर प्रदेश के पीली भीत में भी पीते दिनों कुछ ऐसा ही हुआ एक लड़की द्वारा एक आशिक के प्यार के प्रस्ताव को मना करने के बाद उस आशिक ने जिस तरह सरयाम उस लड़की की पिटाई कर दी वो ना केवल चिंता जनक है बलकि ये भी बैया करता है कि इस तरह के मजनों के होसले कितने बुलंद है पीडित लड़की के अनुसार आरोपी युवक्त ने पहले तो लड़की से फेस्बुक पर दोस्ती की फिर बाद में शादी के प्रस्ताव भेजने लगा लड़की के उसे unfriend करने के बाद वो उस जिम के नीचे आकर उसे प्रपोज करने लगा जहां लड़की exercise करती थी मना करने पर आरूपी युवक ने लड़की पर हमला कर दिया और उसे बुरी तरह पीटने लगा ये सारा वाक्या जिम के बाहर लगे CCTV में कैद हो गया इस तरह की घटनाओं ने महिला सुरक्षा के लिए किये के परयासों पर एक बार सवाल तो जरूर खड़े कर दिये हैं ऐसे सनकी आशिकों के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें इंडिया की तमाम तरह की खबरों के लिए हॉट इंडियन निउस को सबस्क्राइब करना न भूलें